है यह सो वेलकॉम एप्रीवन तो आधे हम लीट कोड 75 यह इस घुलन्ज के याज हम 12 दिन पी है है हम कोश्चन 12 करेंगे थीक है तो व्ट्थो समस्ते कोश्चन के ठिए ठीक है तो नहीं पास यह मीढिवल कोश्चन है ठीक है हमारी पास से इसमें हाइट रहेगा ठीक है तो हमको बताना देगा इसके अंदर कितना maximum water आ सकता है तो हम वही विताएंगे ठीक है अधिक है तो हम समझते एक्जामपल से यही वालाग है इसको समझते हैं कि अधिक है जैसे कोई भी इसका हाइट निकालना है में ठीक है कि अधिक है इसक अधिक है इसकी हाइट 8 है इसकी हाइट 6 है 2 है 5 4 है झो भी है हमको पहले तह पता नीजले जेख कि ज्यादा किसकी कम है ठीक है तो हम एक क्या गरेंगेm mechanism height निकालना हमको ठीक है तो हम सिंपल करेंगे एक हम अपना दोर हैं रखेंगे लेट इस पोजिस्सन पर राकेंगे ठीक है और एक मी अहां पर राकेंगे क्यों तो मिझे Watts को सम१ों ह BIG तो यहां पर क्या होगा कि जैसे इसका इसका विट्थ दिया करका वन देख रहा का इसका एड़ देख रहा का मेरा पॉइंटर यहां पर है एक पॉइंटर यहां पर को यहां पर कि निकल लूँगा है तो समझते हैं यहां पर कैसे करेंगे देखो हम इसका इसका निकल लेगा तो हम कौन सा विट्थ लेंगे आप सोचो कुछ देखो यहां पर एक है पोवर्थ वाटर प्पोष्ट की आत्म यहांप सेतिक हैं एक प्पॉंटर चाब यहांपे हैं मुझे एनका पहले मुझे निकलना एरिया के निकालना निकालना है अपर तो यहां पर लेंथ कैसे निकाले लेंगे लेंथ क्या आओगा यह यह आई वाल पोजिशन है यह पोजिशन आई का है 0 1 2 3 4 5 6 7 यह 8 ठीक है यह 8 है तो हम गया करेंगे 8 पोजिशन और मतलब यह मांद आई कर देता हूं 8-0 कर दिया तो यह आगई हाइट यहाँ पर हमें हाइट जो लेंथ निकालेंगा है जे माइनस आई तो यह मेरा क्या लेंथ निकल गया ठीक है इन्टू हाइट हाइट क्या होगा है हाइट जो होगा मारा जो जो भी रहेगा अरे ओफ आई और अप जब्लेगा क्यूं कि सेवार और एक मेंसे जो मिनमाम हाइट लन एक उठाएंगे ना उस्से उपधाव बटन आई नहीं सकता है यहां पर जो minimum height निकालेंगे हम तो वो क्या रहेगा minimum of 7 and 1 कि मिनमा ओसे वन रहेगा ठीक है तो यहां पर जे और जे मैनस आई कर्थ आठ आएगा और minimum of 7 and 1 आएगा तो यहां पर जो current area height आया 8 आया starting मेरा maximum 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 निकालना है तो हम क्या करेंगे maximum को पहले 0 से denote करकर रखेंगे अब यहां पर हम चेक करेंगे कि हमारा maximum और जो हमारा यह अभी area में निकाला है ठीक है अगर maximum area इससे कम है तो 0 को 8 में convert कर देगे अब हैं हम इसके मात क्या करेंगे हम यह देखेंगे मुझे क्यों maximum height निकालना maximum water area निकालना ठीक है तब यह चेक करेंगे इन दोनों आगर i वाला value कम है तो i को increment कर देगे जे वाले value कम है तो कर देखेंगे यहां देखेंगे एक छोटा है तो इसलिए इससे काम नहीं बनेगा इसलिए क्या कर दिया इससे ज्यादा height वाला मिल जाए मुझे ठीक है इससे ज्यादा वाला मिल जाएगा तो वह answer हो जाएगा ठीक है यहां मारा i हो आ गया one position पर ठीक है तो जो हाइट जो हम निकाल लेता उस टाइम पर साथ और हाट का minimum क्या हो जाएगा साथ हो जाएगा ठीक है यहां पर हमारा जो हाइट हो जाएगा 7 7 to 7 to 49 हो जाएगा अब कंपेर करेंगे कि हमारा जाएगा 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 और इसकी हाइट क्या रहेगी हाइट इसकी तीन और आठ का मिनमम लेना हमको हाइट इसकी जो हो जाएगा हो जाएगा 6 into 3 18 हो जाएगा हमार एरिया 18 है बट क्या यह 18 इससे ज्यादा है क्या नहीं है तो हमारा जो लेंथ है लेंथ तो 5 हो जाएगा यह जो भी किस पोजिशन में 6 पोजिशन में 5 पोजिशन में आ गया और इसको जो विट्थ है विट्थ क्या रहेगा एट और एट का मेक्सिम निकलोगा आठ ही आएगा तो जो वैलू आगे कितना कि 40 आ गया है आपके कि अमने इसको डिक्रिमेंट कर दिया तो जो मेरा अब नया वेल्या बना जो हमारा लेंथ हमारा वह गया आपके बनेगा तो इसका 16 बन जाएगा ठीक है यहां पर गया इसकी हाइट क्या हो जाएगा इसकी हाइट क्या हो जाएगी पर चुका है यहां पर जो हाइट हो जाएगी तीन में से एक जाएंगे दो अब आठ हो दो क्या है दो है दो पॉर थे नहीं ठीक है पूर मारा एंसर नहीं जो एंसर नहीं यह भी आया है जो इस्ते पर जो एंसर मिला हाइट का हम निकाल लेंगे जो आठ आया फिर फोर्टी नाइन आया सबसे पहले हम यहां पर एक अपना पॉइंटर लेंगे लेगा एक मेरा राइट पॉइंटर रहेगा ठीक है चुकि हाइट के सबसे राइट में रहेगा ठीक है और यहम्यों मेर्स मेर्या रहेगा जो कि मेरा जीरो रहेगा चालो पॉइंटर निकालना रहेगा ठीक है करेंट ए ठीक है कि कि एक वह में कैसी यह फ़ेंगी है चाहिए था लिंद्द क्या जाएगा जये-स-अब रॉइट-एंडड लेफ्ट-विंद्ध कमने लेंद्ध निकाल लिया हो मल्टिप्प्लाइ क्या करेंगे हमको चाहिए था हॉइट तो मैं है किसे नहीं कालते हैं इसके मिन के हाइट ओफ लेफ्ट और हाइट ओफ राइट ठीक है यह हमारा करेंट एरिया जाएगा हम चेक करेंगे अब मैट जे देदेंगे मैट एरिया को मैट डोट मैट जो भी करेंट एरिया इसके वाल हम चिक कर रहते हैं कि हमारा लेफ्ट जो बाला पाइट है मतलब है इसमॉल है किस कि से हाइट वारइट तो हम क्या नहीं कर रहते है यह पर रस्टस कर रहेते हैं अधर वाइज आपने राइट को न्रिक्रिमेंट कर रहेते हैं ठीक है हुलो और यहां हम रिटर्न कर देश्च एरिया करते हैं यह सिंपल आर रहेगा पास कर लिया अब सब्मिट करते हैं जो कि हमने यह भी पास कर लिया ठीक है तो हम इसका टाइम कॉंप्रेसिट्री ने स्पेस कॉंप्रेसिट्री दिस्क्रस कर लेते हैं टाइम कॉंप्रेसिट्री बात करें हमने तो यह सब चीज ओडर अफ वन में हो रहा है ठीक है इसको अब इसको मिन निकालने का अलगी इसमें हमको मिन निकालने हैं में निकालने हैं हम करेंटेर में जाएगा यहां यहां इसका टाइम कॉंप्लेक्सिटी जो बनेगा वह बनेगा टाइम कॉंप्लेक्सिटी कि ओडर आफ एन का और जो इसका स्पेस के बाद था है स्पेस में हमने ओडर ऑफ वन यह इस्टा यूज यूज निकिया स्पेस जो बनेगा इस पेस ओडर ओफ वन ठीक है तो यह है मारे फिल्विशन था तो मिलते हैं अगले गोश्टर पर थेंक्यू